Madhya Pradesh में इस समय विधानसभा चुनाव का माहौल है और भाजपा कांग्रेस एक दूसरे के ऊपर आरोप प्रत्यारोप लगा रहे हैं। इसी बीच बैतूल कलेक्टर के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से सरकार विरोधी एक पोस्ट रिट्वीट होने के बाद जैसे हड़कंप मच गया हो। मामला सामने आने के बाद अपर कलेक्टर ने गंज पुलिस थाने में FIR दर्ज करा दी। बैतूल के गंज थाने में 17 सितंबर की रात अपर कलेक्टर जयप्रकाश सैयाम ने आवेदन किया, जिसके आधार पर FIR दर्ज की गई। इस आवेदन में बताया गया कि अज्ञात व्यक्ति ने बैतूल कलेक्टर के ऑफिशियल ट्वीट अकाउंट पर भ्रामक पोस्ट रिट्वीट किया है। अज्ञात व्यक्ति के खिलाफ सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 की धारा छियासठ के तहत मामला पंजीकृत किया गया। बैतूल कलेक्टर अमनबीर सिंह बैंस को किसी ट्विटर हैंडल ने इस मामले की जानकारी दी। उन्हें बताया गया कि बैतूल कलेक्टर के ट्विटर अकाउंट पर इसे रिट्वीट किया गया है। इस पोस्ट के टैगलाइन में लिखा गया है कि जनता अब भ्रष्टाचारी सरकार को सत्ता से बाहर कर देगी। इस पोस्ट में एक बैनर भी लगा है जिसमें घोटाला घोटाला लिखकर छियासी हजार करोड़ लिखा है। मामला संज्ञान में आने के बाद इस पोस्ट को तत्काल हटा दिया गया और इस मामले में बताया जा रहा है कि यह रिट्वीट कलेक्टर की बिना अनुमति से हुआ था। जनसंपर्क संचालनालय ने इस ट्विटर अकाउंट को हैंडल करने वाले शिव बारंगे की सेवाएँ समाप्त कर दी। फिलहाल इस मामले को लेकर ट्विटर अकाउंट को हैक करने की भी संभावना है। पुलिस जांच कर रही है और इस रिट्वीट करने वाले व्यक्ति की तलाश की जा रही है। अपर कलेक्टर बैतूल जयप्रकाश सैयाम का कहना है कि बैतूल कलेक्टर के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट पर कलेक्टर की बिना अनुमति के एक भ्रामक पोस्ट की गई है। किसी अज्ञात व्यक्ति ने रिट्वीट की कर दी है। इस मामले में FIR दर्ज कराई गई।